नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। हमारे शास्त्रों में चार पर्व का काफी विशेष महत्व है। महाशिवरात्रि, नवरात्रि, दीपावली और होली। इस सारी पूजा में, सारे पर्व में रात्रि की पूजा का काफ़ी अधिक महत्व होता है। इसी तरह से होली की रात्रि को हम बोलते हैं अहोरात्रि। अहोरात्रि के दिन इस ब्रह्मांड में शुभ शक्ति सक्रिय हो जाती है और इस शुभ शक्ति में अगर आप कोई खास काम उपाय करते हैं तो निश्चित रूप से आपको इसमें सफलता मिलती है। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे होली पर ये कर ले, नहीं तो अगले साल तक इंतजार करना पड़ेगा। झोली भर देगी होली, बस एक बार कर ले ये छोटा सा उपाय। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर ले तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। अगर घर में पैसों की किल्लत का सामना करते रहते हैं या फिर सैलरी आते ही झट से सैलरी खत्म हो जाती है तो टेंशन छोड़ होली पर करें ये खास उपाय, झट से दूर हो जाएगी पैसों से जुड़ी परेशानी। होली पर किए गए उपाय से व्यापार में तो लाभ होता ही है, साथ में जीवन के रास्ते भी खुल जाते हैं और आपको जीवन में सफलता मिलने लगती है। ऐसा मानते हैं कि होली की पूजा मुख्यतः भगवान विष्णु को ध्यान में रखकर की जाती है। इस दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का एक सौ आठ बार जब रात में करने से लक्ष्मी विष्णु की विशेष कृपा मिलती है, क्योंकि विशेष तिथियों और अवसरों पर ब्रह्मांड में शुभ शक्ति सक्रिय हो जाती है। ऐसा मानते हैं कि होली पर या holika dahan की रात अगर आप चाहते हैं कि आपकी विशेष कोई मनोकामना की पूर्ति हो जाए तो होली वाले दिन हनुमान जी को पांच लाल फूल चढ़ाना चाहिए। इससे सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। आपको बस करना क्या है, पांच फूल ले लीजिए, आप किसी मंदिर में जाइए, वहां भगवान हनुमान को पांच लाल फूल आप अर्पित कर दीजिए, नहीं तो आप अपने घर में भी कर सकते हैं। holika dahan के दिन आप अपने जिंदगी की सभी परेशानी दूर कर सकते हैं। holika dahan के समय सात गोमती चक्र लेकर जीवन की सभी परेशानियां दूर करने की प्रार्थना भगवान विष्णु से करें और प्रार्थना के बाद श्रद्धा और विश्वास के साथ गोमती चक्र holika dahan की अग्नि में डाल दें। आपकी सभी परेशानी दूर हो जाएगी। शारीरिक, मानसिक परेशानी, सफलता में रुकावट, आर्थिक कष्ट एवं सभी बाधाओं का नाश हो जाएगा। आप यकीन मानिए, ये उपाय करके देखिए, आपकी जिंदगी की सारी परेशानी दूर हो जाएगी। इसके साथ साथ अगर आपको व्यापार या नौकरी में लाभ नहीं मिल रहा है, व्यापार में घाटा हो रही है, तो holika dahan के दिन आप इक्कीस गोमती चक्र शिवलिंग पर चढ़ा दे, शिव की कृपा मिलेगी और व्यापार या नौकरी की परेशानी भी आपको दूर हो जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी में सुख हो, समृद्धि हो, ऐशो आराम हो, holika dahan के दिन सरसों तेल का चौमुखी दीपक हनुमान जी के सामने जलाएं और सुख समृद्धि की प्रार्थना करें। सभी काम में आपको सफलता मिलेगी, सुख समृद्धि भी मिलेगा, ऐशो आराम भी होगा, आपकी जिंदगी भी बदल जाएगी। इसके साथ साथ अगर आपके जीवन में व्यापार से जुड़ी कोई भी परेशानी है, व्यापार खोलते हैं बंद हो जाती है, व्यापार चलती नहीं है, व्यापार में घाटा होता है, तो इसके लिए आपको एक खास उपाय करना है। Holika Dahan के दिन पीले कपड़े में काली हल्दी, चांदी का सिक्का, ग्यारह गोमती चक्र, ग्यारह कौड़ियां बांधकर एक सौ आठ बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करते हुए होली के आग के चारों तरफ घूमें। इसके बाद अपने व्यापार के पैसे रखने की जगह पर इन चीज़ों को रख दें। ध्यान रखें, ऐसा करते समय पीछे मुड़कर ना देखें, ऐसा आपको कोई टोके भी नहीं। अगर आपकी ये काम सही सही हो जाती है तो निश्चित रूप से आपके व्यापार में वृद्धि होना तय है। इसके साथ साथ अगर आप चाहते हैं आपके जीवन में मां लक्ष्मी की कृपा सालों भर बनी रहे तो आपको Holika Dahan के दिन ये काम तो करना ही करना है। करना क्या है ये जान लीजिए। Holika Dahan के दिन पीले कपड़े में काली हल्दी और चांदी का सिक्का को बांधकर दुकान की गले में रख दें। सालों भर मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। अगर आपका व्यापार मशीन से संबंधित है तो Holika Dahan के दिन गंगा जल में पीसी हुई काली हल्दी और केसर मिलाकर मशीन पर स्वास्तिक बनाए, आपके व्यापार में निश्चित रूप से वृद्धि होगी। अगर आपको लगता है कि आपके विरुद्ध कोई टोटका, कोई तंत्र मंत्र कर रखा है, किसी ने आपके ऊपर कोई टोना टोटका करवा दिया है, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बस आपको होली पर एक खास उपाय करना है। तो अगर आपको लगता है किसी ने आपके विरुद्ध कोई टोटका कर रखा है तो होली की रात में जहां Holika Dahan हो उस जगह पर एक गड्ढा खोदकर उसमें ग्यारह अभिमंत्रित कौड़ियां दबा दें। अगले दिन कौड़ियों को निकालकर अपने घर की मिट्टी के साथ नीले कपड़े में बांधकर बहते जल में प्रवाहित कर दें। जो भी तंत्र क्रिया आप पर किसी ने की होगी वो सारी क्रियाएं नष्ट हो जाएगी। ये उपाय बहुत अचूक है। अगर आपने करके देखा तो आपकी जिंदगी में जो भी परेशानी है, जो भी तंत्र मंत्र की बाधा है, सारी बाधा एक सेकंड में दूर हो जाएगी। अगर आपके जीवन में ग्रह दोष चल रहा है, ग्रह दोष से छुटकारा पाना चाहते हैं, चाहे कोई भी ग्रह दोष हो, किसी ग्रह का बुरा प्रभाव आपके जीवन में चल रहा हो, तो आप मिनटों में ग्रह दोष से छुटकारा पा सकते हैं। तो अगर कुंडली में ग्रह दोष को शांत करने के लिए होली का समय शुभ होता है, क्योंकि होली वाले दिन सूर्य और चंद्र एक दूसरे के विपरीत होते हैं। Holika Dahan की राख जल में मिलाकर स्नान करने से कुंडली में चल रहे अशुभ ग्रह का दोष भी समाप्त हो जाता है। तो आज मैंने आपको बताया कि Holika Dahan या होली के दिन खास उपाय करके कैसे आप लक्ष्मी की प्राप्ति कर सकते हैं, जीवन की सारी समस्या को भी दूर कर सकते हैं, व्यापार में वृद्धि कैसे कर सकते हैं, धन का लाभ भी आप कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ताकि वो भी इन चीज़ों का लाभ उठा करके अपनी ज़िंदगी को अच्छा बना सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।